हेलो गाइस, नमस्कार, welcome to online GYAN BY ANAND. तो मेरे उत्तराखंड के प्यारे साथियों, फॉरेस्ट गार्ड एग्जाम हेतु 50 प्रश्नों का एक महत्वपूर्ण प्रैक्टिस सेट लाकर मैं आनंद मेहरा आपके लिए हाजिर हुआ हूँ। सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं, पिछले परीक्षाओं में आए हुए हैं, आने वाली परीक्षाओं में और फॉरेस्ट गार्ड परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है साथियों। सारे प्रश्नों को आपको सॉल्व जरूर करना है, जिसमें उत्तराखंड Gk general study and Hindi व्याकरण के सवाल होंगे। चलिए पहले प्रश्न से शुरुआत करते हैं। उर्मी का पर्यायवाची है, बताएं साथियों उर्मी का पर्यायवाची इसमें से क्या होगा। चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, तो उर्मी का पर्यायवाची शब्द इसमें से कौन है? तरंग। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। दूसरा सवाल है, वह कवि जो तत्काल कविता करे उसे कहते हैं। तो चार ऑप्शन आपको दे रखे, बताइए वह कवि जो तत्काल कविता करे उसे क्या कहते हैं। तो इनमें से बताइए सही उत्तर है आसु कवि, ऑप्शन नंबर सी। वह कवि जो तत्काल कविता करे उसे हम क्या कहते हैं? आसु कवि। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है। तीसरा, अंधू में काना राजा मुहावरे का अर्थ बताइए। तो चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, अंधू में काना राजा मुहावरे का अर्थ आपको बताना है। सही उत्तर है साथी अंधू में काना राजा मतलब मूर्खों में सुयोग्य होना, इसका सही उत्तर है। अगला, अंगुली पर नाचना मुहावरे का अर्थ बताइए। तो अंगुली पर नाचना मुहावरे का अर्थ आपको बताना है। तो सही उत्तर है अंगुली पर नाचना मतलब वश में करना। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। पांचवा, निम्न में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है। चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, बताइए इसमें से कौन सा शब्द पुल्लिंग है। तो हमने पिछले लेक्चर में आपको बताया कि दही जो है हमेशा पुल्लिंग में प्रयोग होता है, तो दही इसमें पुल्लिंग शब्द है। अगला, निम्नलिखित विकल्पों में से असंगत शब्द का चयन कीजिए। तो साथियों बताइए निम्नलिखित विकल्पों में से असंगत शब्द का आपको चयन करना है। चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, तो निम्नलिखित में से असंगत शब्द का चयन आपको करना है। तो यहाँ पे कागज जो है यहाँ पे असंगत है। कॉपी, डायरी और रजिस्टर जो है ये जो कॉपी के प्रकार है साथियों, और कागज जो है इस कॉपी का एक अलग चीज है। तो कागज यहाँ पे असंगत शब्द हो गया इसमें से, यानी इससे मेल नहीं खा रहा है मतलब, ठीक है। अगला, कृतज्ञ का विलोम शब्द क्या है? बताया साथियों कृतज्ञ का विलोम शब्द, तो कृतज्ञ का विलोम शब्द है कृतघ्न। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। तो कृतज्ञ का विलोम शब्द होता है कृतघ्न। निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो आठवें सवाल पे हम आ रहे हैं, तो बताइए साथियों इसमें से निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है। ऑप्शन नंबर ए है यहाँ शुद्ध गाय का दूध मिलता, ये भी गलत है साथियों, यहाँ शुद्ध गाय का दूध मिलता है आता तो सही होता। एक पानी गिलास का गिलास दो, एक ये, ये भी गलत ही है। बीस गेहूँ बोरियाँ लाओ, ये भी गलत है साथियों, वाक्य जो इसका प्रयोग है वो गलत हो रहा है। उपरोक्त में से कोई नहीं, यानी सभी ये सवाल जो आपको ऑप्शन दे रखे हैं गलत है। ऑप्शन नंबर डी इसका उत्तर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, बताइए इसमें से कौन सा वाक्य शुद्ध होगा। तो साथियों हम शुद्ध वाक्य की ओर चले, इससे पहले आपको ध्यान रखना है इनमें जो वो ऑप्शन उसमें एक गोपनीय रहस्य है। ऑप्शन नंबर बी है आप जैसा अच्छा सज्जन कौन होगा। ऑप्शन नंबर सी कहीं से खूब ठंडा बर्फ लाओ। ऑप्शन नंबर डी है वहां ज्वर की सर्व सर्वोत्कृष्ट चिकित्सा होती है। तो चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, तो इसमें से शुद्ध वाक्य है वहां ज्वर की सर्वोत्कृष्ट चिकित्सा होती है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है। अगला, इतिश्री होने का अर्थ क्या होता है? तो इतिश्री होना मतलब क्या होता है साथियों? अंत होना, मुहावरे का अर्थ इतिश्री होना मतलब अंत होना। तो दस का आपका सही उत्तर हो गया ए।
अगला सवाल है, गिरीश तिवारी गिरदा का जन्म कब हुआ था? तो बताया साथियों, गिरीश तिवारी गिरदा का जो जन्म हुआ था इसमें से किस डेट को हुआ था आपको बताना है। तो गिरदा का जन्म हुआ था 10 सितंबर 1945 को। ऑप्शन नंबर सी इसका उत्तर होगा। बारहवां सवाल, सैप शीतकालीन खेलों का शुभंकर क्या था? तो साथ इससे पहले हमारे शीत जो ओली में होते हैं हमारे शीतकालीन सैप खेल, आपको बताना है इसमें से इससे पहले का जो शुभंकर था, इस वर्ष तो हमारे नहीं हुए साथियों, आपको पता है, तो इससे पहले हुए थे, उसका शुभंकर क्या था आपको बताना है। तो सैप शीतकालीन खेलों का जो शुभंकर था इससे पहले वो था हमारा इसमें से भरल, ऑप्शन नंबर सी भरल, ठीक है। अगला सवाल, उत्तराखंड राज्य स्थापना दिवस व्याख्यान 2010 के मुख्य वक्ता कौन थे? तो उत्तराखंड राज्य स्थापना दिवस व्याख्यान 2010 के मुख्य वक्ता आपको बताना है कौन थे। सही उत्तर है साथियों रतन टाटा जी। तो राज्य स्थापना दिवस व्याख्यान 2010 के मुख्य वक्ता कौन थे? रतन टाटा जी। ग्यारहवां चौदहवां सवाल, किन जिलों के समूह से अधिकतम विधायक चुने जाते हैं? तो वह कौन से जिले हैं हमारे राज्य के जहां से अधिकतम विधायक चुने जाते हैं? सही उत्तर हमारा देहरादून व हरिद्वार। पंद्रहवां, high altitude plant physiology research centre स्थित है। पंद्रह सवाल है, high altitude plant physiology research centre स्थित है, बताइए साथ इसमें से सही उत्तर है हमारा श्रीनगर। तो high altitude plant physiology research centre कहां पर हमारा? श्रीनगर में। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है। डोरोथी सीट पर्यटक स्थल स्थित है, बताइए साथियों इसमें से डोरोथी सीट पर्यटक स्थल कहां पर है? तो सही उत्तर है हमारा नैनीताल में। तो डोरोथी सीट पर्यटक स्थल कहां पर हमारा? नैनीताल जनपद में। अगला, महामृत्युंजय मंदिर स्थित है। तो महामृत्युंजय मंदिर आपको बताना कहां पर स्थित है? तो महामृत्युंजय का मंदिर हमारा कहां है साथियों? अल्मोड़ा जनपद में स्थित है। अगला, उत्तराखंड राज्य की कुल लंबाई तथा चौड़ाई कितनी है? तो बताइए उत्तराखंड राज्य की जो कुल लंबाई है कितने किलोमीटर है और चौड़ाई कितने किलोमीटर है? तो सही उत्तर की ओर हम जाएंगे तो उत्तराखंड की कुल लंबाई है तीन सौ अट्ठावन किलोमीटर और चौड़ाई है 320 किलोमीटर। ऑप्शन नंबर भारत का पितामह grand old man of India किसे कहा जाता है? तो भारत का पितामह grand old man of India किसे कहा जाता है आपको बताना है। सही उत्तर है दादा भाई नौरोजी। तो grand old man of India हम किसे कहते हैं? दादा भाई नौरोजी को। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह शुरू हुआ था, तो अठारह सौ सत्तावन में तो स्वतंत्रता संग्राम हमारा हुआ था साथियों, उसकी शुरुआत आपको बतानी है कहां से हुई? तो मेरठ से। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है। भारतीय सेवक समाज की स्थापना किसने की थी? तो भारतीय सेवक समाज की स्थापना आपको बताने किसने की थी? सही उत्तर है भारतीय सेवक समाज की स्थापना हमारे गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी। ऑप्शन नंबर बीस का सही उत्तर है। तमिलनाडु के एक प्रसिद्ध कवि थे, तो इनमें से तमिलनाडु के एक प्रसिद्ध कवि आपको बताना कौन थे? सही उत्तर है सुब्रमण्यम भारती जी। तो तमिलनाडु के प्रसिद्ध कवि इनमें से कौन थे? सुब्रमण्यम भारती जी। तेईसवां सवाल है, बंगाल विभाजन रद्द कब किया गया? तो आपको मालूम होगा साथियों, बंगाल विभाजन लॉर्ड कर्जन ने किया था 1905 में, 19 जुलाई 1905 ये भी आप घोषणा हुई थी और आपको पता है यह 16 अक्टूबर से लागू हुआ था। लॉर्ड कर्जन ने बंगाल विभाजन किया हुआ था। आपको बता दें वर्ष 1911 में लॉर्ड हार्डिंग जो तत्कालीन वायसराय था उसने बंगाल विभाजन रद्द किया था? तो कब इसका सही उत्तर है? वर्ष 1911, लॉर्ड हार्डिंग उस समय का वायसराय था। मुस्लिम लीग ने सर्वप्रथम पृथक पाकिस्तान की मांग कब की थी? तो मुस्लिम लीग ने सर्वप्रथम पृथक पाकिस्तान की मांग आपको बताना है कब की थी। सही उत्तर की ओर हम जाएँगे साथियों। सही उत्तर है हमारा 1940 को। ठीक है सर, जब हमारा इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो इनकलाब जिंदाबाद का जो नारा दिया था आपको पता है भगत सिंह जी ने दिया था। ऑप्शन नंबर बीस का सही उत्तर है। द्वैध शासन प्रणाली ब्रिटेन द्वारा भारत के किस कानून के तहत लागू की गई थी? छब्बीसवां सवाल, द्वैध शासन प्रणाली ब्रिटेन द्वारा भारत के, छब्बीसवां सवाल है, द्वैध शासन प्रणाली ब्रिटेन द्वारा भारत में किस कानून के तहत लागू किया गया था? तो द्वैध शासन प्रणाली ब्रिटेन ने भारत में किस कानून के तहत लागू की गई थी? सही उत्तर आपको बताना है। सही उत्तर है साथियों हमारा भारत का कानून उन्नीस सौ निन्यानवे। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है। किसने संविधान सभा की प्रारूप समिति की अध्यक्षता की थी? तो इनमें से बताइए साथियों, किसने संविधान सभा की प्रारूप समिति की अध्यक्षता की थी? सही उत्तर की ओर हम जाएँगे। सही उत्तर है साथियों, प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? भीमराव अंबेडकर। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है। लोकसभा में मान्यता प्राप्त विपक्षी दल होने के लिए कुल सीटों का कितने प्रतिशत सीट जीतना जरूरी है? तो लोकसभा में मान्यता प्राप्त विपक्षी दल होने के लिए कुल सीटों का कितने प्रतिशत सीट जीतना अनिवार्य आपको बताना है। सही उत्तर है मित्रों हमारा दस, ऑप्शन नंबर बीस का सही उत्तर है। ऊपरी सदन के सदस्य का कार्यकाल कितना होता है? तो ऊपरी सदन के जो सदस्य होते हैं उनका कार्यकाल आपको बताना है कितना होता है। तो सही उत्तर है छह वर्ष, ऑप्शन नंबर बीस का सही उत्तर है। तीसरा सवाल, धन विधेयक पारित होता है। साथियों तीसरा सवाल है, धन विधेयक पारित होता है कहां पार कहां पारित होता है आपको बताना है। तो धन विधेयक पारित होता है हमारा लोकसभा में, ऑप्शन नंबर इसका सही उत्तर होगा। इकतीसवां सवाल की ओर हम जाएँगे। मूल कर्तव्यों का विचार निम्न देश के संविधान से लिया गया है। तो मूल कर्तव्यों का विचार आपको बताना है कि किस संविधान से लिया गया है, तो किस देश के संविधान से। तो मूल कर्तव्यों का जो विचार है साथियों हमारा रूस के संविधान से लिया गया। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। बत्तीसवां, राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे संबोधित करते हुए देते हैं? तो राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे सौंपेगा साथियों आपको बताना है। सही उत्तर है हमारे उपराष्ट्रपति जी को, ऑप्शन नंबर बीस का सही उत्तर होगा। तैतीसवां सवाल, निम्न में से कौन सा मंदिर समुद्र तल से सबसे अधिक ऊंचाई पर है? तो सबसे अधिक ऊंचाई पर वह शिव मंदिर हमारा है तुंगनाथ, ऑप्शन नंबर बीस का सही उत्तर होगा। फिर जाएँगे हम अगले सवाल की ओर। निम्न में से कौन सा आभूषण पैरों में पहना जाता है? चौंतीसवां सवाल है, निम्न में से कौन सा आभूषण पैरों में पहना जाता है? ऑप्शन नंबर सी झांवर। तो झांवर आभूषण को हम पैरों में पहनते हैं, ऑप्शन नंबर सी इसका सैंतीसवां सवाल, कफली गिंजड़ी सिरोल गजारो नाम से संबंधित है। तो ये किससे संबंधित है साथियों? तो ये हमारे राज्य के स्थानीय व्यंजन है, कफली गिंजड़ी सिरोल गजारो ये स्थानीय व्यंजन है। तो पैंतीस का आपका सी उत्तर सही बनेगा। फिर आपको यहाँ पे सूची सम्मिलित करनी है मित्रों, इसमें जो जिसका जिसके लिए प्रयोग होता है वो आपको बताना है। झुमेलो, छोलिया, बाजूबंद और पांडव है। तो छोलिया जो है विजयी का प्रतीक है, तो पहला आपका जो बी का ए बन गया, और झुमेलो आपको बताना है यहाँ पे।
तो झुमेलो, बाजूबंद और पांडव बचे हमारे, तो इसको हम छोटा सा ब्रेक छोटा कर देते हैं। तो झुमेलो जो है साथियों इसमें से हमारा प्रकृति एवं प्रेम का गीत है और सूर्या विजय का हो गया। बाजूबंद जो हमारा प्रेम एवं सागर का हो गया। पांडव जो है हमारे सिद्ध पुरुष हो गया। तो ऑप्शन नंबर हिसाब से हमारा सी उत्तर सही बनेगा। गुरु शिखर पर्वत चोटी कौन से राज्य में स्थित है? तो गुरु शिखर चोटी आपको बताना है कौन से राज्य में स्थित है। सही उत्तर हमारा राजस्थान। तो गुरु शिखर पर्वत चोटी हमारी राजस्थान में स्थित है। निम्नलिखित नदियों में से कौन सी सबसे लंबी है? तो निम्नलिखित नदियों में से कौन सी सबसे लंबी है आपको बताना है। सही उत्तर है आपका आ, हमारा जो इसमें से गुरु शिखर चोटी अमे। तो अड़तीसवां सवाल, <clears throat> निम्नलिखित नदियों में से कौन सी सबसे लंबी है? चार ऑप्शन आपको दे के बताए इसमें से कौन सी सबसे लंबी नदी है। सही उत्तर है हमारे अमेजन, ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है। उनचालीसवां, सांबर झील राजस्थान के निम्नलिखित नगरों में से किसके निकटतम है? तो सांबर झील राजस्थान के निम्नलिखित नगरों में से किसके निकटतम है आपको बताना है। सही उत्तर है जयपुर, ऑप्शन नंबर बीस का सही उत्तर होगा। चालीसवां, सूर्य के इर्द गिर्द एक परिक्रमा के लिए निम्न में से कौन सा ग्रह अधिकतम समय लेता है? तो सूर्य के इर्द गिर्द एक परिक्रमा के लिए निम्न में से कौन सा ग्रह जो है अधिकतम समय लेता है आपको बताना है। सही उत्तर की ओर हम जाएंगे तो सही उत्तर है बृहस्पति, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। तो सूची वन और सूची टू को आपको यहाँ पे सम्मिलित करना है। पहले अभ्यारण्य आपको दे रखे हैं, यहाँ पे राज्य आपको दे रखे हैं, ये अभ्यारण्य कहाँ पर है, कहाँ पर स्थित है आपको बताना है। कंगोर घाटी राष्ट्रीय वन, नागरहोल राष्ट्रीय वन, कुंगती वन्यजीव अभ्यारण्य, सुल्तानपुर पक्षी अभ्यारण्य। तो ये सूची वन और सूची टू को आपको सम्मिलित करना है। सही उत्तर की ओर हम जाएंगे साथियों, सही उत्तर इसमें से आपको चूज करना है वह है जब कंगोर राष्ट्रीय वन जो है हमारा छत्तीसगढ़ में है, और नागरहोल राष्ट्रीय वन हमारा कर्नाटक में है, और कुंगती वन्यजीव अभ्यारण्य हमारा हिमाचल प्रदेश में, और सुल्तानपुर पक्षी अभ्यारण्य हमारा हरियाणा में। तो इस हिसाब से हमारा सही उत्तर इसका बनेगा 41 का ऑप्शन नंबर ए। अगला सवाल है बयालीसवां साथियों, बयालीसवें प्रश्न की ओर हम जाते हैं। निम्न आदिम जनजातियों तथा उनके निवास स्थानों के युग्मों में कौन सा सही सुलेमित नहीं है? तो बोक्सा, पौड़ी गढ़वाल, कोल जबलपुर और मुंडा छोटा नागपुर, कोरबा उत्तर प्रदेश। तो निम्न में से कौन सा सुलेमित नहीं है बता रखा है साथियों, सुलेमित नहीं है। तो सही उत्तर है जो इसमें सम्मिलित नहीं है बुक्सा पौड़ी गढ़वाल। तो बुक्सा पौड़ी गढ़वाल में हमारे नहीं रहते हैं। अगला, क्रिकेट वर्ल्ड कप 2011 के क्वार्टर फाइनल में भारत ने किस देश को हराया था? 2011 का करंट पूछा है साथियों इसमें। तो 2011 में क्वार्टर फाइनल में किस जिसने हराया था यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया को। भारत ने किस देश को हराया था? ऑस्ट्रेलिया को क्वार्टर फाइनल में। प्रकाश वर्ष मान किसका मापन? प्रकाश वर्ष दूरी का मा, मानक है साथियों। दाब एक क्या है? सदिश है, अदिश है, केवल अनुपात है, अंकित मान है। तो दाब है साथियों एक अदिश राशि, ऑप्शन नंबर बीस का सही उत्तर होगा।
सेल्सियस एवं फारेनहाइट स्केल पर तापमान कितना होता है? तो सेल्सियस और फारेनहाइट स्केल का समान तापमान किस पर होता है? माइनस फोर्टी, ठीक है, सेल्सियस और फारेनहाइट स्केल का समान तापमान माइनस फोर्टीन पर होता है। अगला सवाल, योजना आयोग का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? तो योजना आयोग के पदेन अध्यक्ष हमारे प्रधानमंत्री जी होते हैं। योजना आयोग का नाम बदला साथियों तेरह अगस्त 2014 को, आपको पता है योजना आयोग का नाम बदलकर नीति आयोग हमारे प्रधानमंत्री जी ने रखा है। नीति आयोग को हमारे भारत देश का, भारतीय देश का थिंक टैंक भी कहते हैं, आपको मालूम होना चाहिए। योजना आयोग का पदेन अध्यक्ष या नीति आयोग का पदेन अध्यक्ष प्रधानमंत्री जी होते हैं। किस उद्योग में भारत के में अधिकतम मजदूर कार्यरत हैं? तो कौन से उद्योग से हमारे भारत के अधिकतम मजदूर वर्ग जुड़ा है आपको बताना है। सही उत्तर है कपड़ा उद्योग, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। एक रुपए का नोट के पर हस्ताक्षर किसके होते हैं? तो एक रुपए के नोट पर किस, किसके हस्ताक्षर होते हैं? भारत सरकार के वित्त सचिव द्वारा, ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है। लास्ट सवाल, निम्न में से कौन सा कर डायरेक्ट टैक्स है? तो निम्न में से कौन सा कर डायरेक्ट टैक्स है? आयकर। आयकर जो है direct tax, option number A इसका सही उत्तर हो गया। तो मित्रों फॉरेस्ट गार्ड एग्जाम हेतु ये हमारे सवाल हो चुके हैं। आपको कैसे लगे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। फिर जुड़ेगा ऐसे ही आपको हम देते रहेंगे डेली जब तक आपका एग्जाम बाईस को कंप्लीट नहीं हो जाता। तो आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही। जुड़े रहेगा हमारे चैनल के साथ। Thank you very much, God bless you all.